हेलो अबरिवन वल्कम तो माई चैनल देखिए फ्रेंड्स आज हम ये अंगुठे वाली लेडिस सोक्स बनाएंगे एंकल नेंथ में तो बहुत ही आसान है इनकी बुनाई इनको हर कोई बना लेगा जिसको उल्टा सिदा बनाना आता होगा वो इस सोक्स को बहुत ही आसानी से बना लेगा और मैं पूरा वीडियो में स्टेप बाई स्टेप आपको बताऊंगी कि मैंने इसको कैसे बनाया है तो अगर आपको पसंद है तो प्लीज से लाइक कर लीजिए तो देख लेते कैसे बनेगी तो देखिए इसके लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे 10 नंबर की निडल्स का मैंने यहाँ पे यूज किया है और यह मेरे पास पतली उन है अगर आपके पास मोटी हो तो आप थोड़ी सी इसमें मोटी निडल्स का यूज करें नो नंबर की आप इसमें निडल्स लगाए तो देखिए सिंगल ठ्रेड से हम इसमें फंदे डालेंगे सबसे पहले मैं इसमें एक स्लिप नोट लगा लूँगी, वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, बहुत ही सिंपल है इसको बनाना, यह देखिए, थूड़ा सा आप इसको टाइट कर लीजिए, और हम इसमें, ऐसे हम इसमें फंदे डालेंगे, एक हमारा नोट से हो गया, दो, तेन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नो, दस, बिल्कुल लूज लूज आप इसमें फंदे डालेगा, देखिए, यह तो हमारा पैर के निचे का हिस्सा है, यह टाइट टाइट बनेगा, पैर में चुबेगा, तो बिल्कुल आप लूज हाथ से इसमें फंदे डालेगा, तो मैं इसमें 48 फंदे डाल लेती हूँ, उसके बाद हम आगे से डिजाइन को बनाएंगे, देखिए, इसमें मैंने फ्रेंट 48 फंदे मैंने इसमें डाल लिये हैं, यह हमारे सीदी साइड बनेगी, यह उटी साइड बनेगी, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसमें हम ऐ से उलटा उल्टा बनाओंगे भी नीचे से स्टार्ट करेंगे सोक्स को बनाना कैसे हिए पूरी रो में इसी तरीके से है इसे उल्टा उल्टा बनाना उल्टा उल्टा बनाएंगे यह हम निचे की निचे से स्टार्ट करेंगे सोक्स को बनाना पंजे से स्टार्ट करके उपर तक जाएंगे यह देखिए पूरी रो मैं इसी तरीके से ऐसे उल्टा उल्टा बनाएंगे सारे इफ़ंदे मैं इस तरीके से बना लूँ, यह देखे, लास्ट वाले फ़ंदे को हम सिधा बना देंगे, एक रो हमने इसमें उतार ली है, अब आगए हम सीवी साइड इस साइड से भी हम इसको ऐसे बनाएंगे, फस्ट वाला उतार लेंगे, और ऐसे हम इसको उल्टा उल्टा बनाएंगे, यह देखिए, सिधी साइड से भी उल्टा और उल्टी साइड से भी हम इसे उल्टा ही बनाएंगे, यह देखिए, हमारी एक लाइन बन जाएगे, जब हम दो रो बनाए है तो देखिए एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ यह मैंने टोटल दोनों साइड से गिने तो 16 रो और यह लाइन आप गिनोगे यह वाली तो मैंने आठ यह डिजाइन की लाइन इसमें डाली है तो सेम इसी तरीके से भी मैं इतना ही इस पार्ट को भी मैं बना लेती हूं दोनों साइड से हमारी यह ऐसे दिखाई देगा तो मैं इसको इतना बना लेती हूं ऐसे ही बनाना है हमें दोनों साइड से उल्टा उल्टा तो मैं इसे कंप्लीट करके फिर हम आगे का डिजाइन बनाएं यह देखिए दोनों हमने पार्ट बना के कंप्लीट कर लिये हैं और ये भी हमारी सीधी साइड है और इसकी भी हमारी सीधी साइड है तो देखिए अब हम दोनों को इनको जॉइंट करेंगे तो कैसे करेंगे इस रोको में यहां तक बना लूँगी परस्ट वाला फंदा उतारने से देखे फ्रेंट्स ऐसी हमारी लाइन से बनती जाएगे कि बहुत ही सफाई के साथ हम इसको बनाएंगे तो पूरी रो मैं यहां तक बना लूँगी यह देखिए यहां तक मैं आ गई हूँ यह एक फंदा हम अभी नहीं बनाएंगे यह देखिए यह भी हमारा सिधा पार्ट ही होना चाहिए देखिए दोनों बिल्कुल बरापडर है इसको हम इसमें कर लेंगे और इन दो फंदों का मैं यहां पे एक फंदा बनाऊँगे द्यान से देखिए इसको हम ऐसे टाइट कर देंगे दो फंदों का हमने यहाँ पे एक फंदा बना दिया इस पे फ्रेंड्स हम पैचान करने के लिए यहाँ पे हम एक मारकर लगा देंगे बीच वाले फंदे पे और यह पूरी रो मैं लास्ट तक इसी तरीके से लो यह देखें किनारे वाले फंदे को आप हमेशा सीधा बनाएगा देखें इस साइड भी हमारी चेंसी बंगती जाएगी पलट लेंगे अब देखिए अब उपर फ्रेंड्स हम फिर से पूरी लास्ट तक इनको ऐसे ही उल्टा उल्टा बना लेंगे सारे फंदे इसी तरीके से मैं इस रो को यहां से भी हम ऐसे ही यहां से मैं आपको एक बार फिर से दिखा दूँए मैं यहां तक पहले बना लेती हूँ यह देखिए सारे फंदे हम यह बना लेंगे मारकर कोई सेड ले आएंगे इसको हम यहां से नहीं अटाएंगे क्योंकि बात में हम हमें इस फंदे की पैचान रहेगी यह देखिए और यह भी हम इसी तरीके से इसको थोड़ासा टाइट करिएगा आप जोएंट हमारा यहां पे लग गया है इस फ्रेड को आप यहां से काट भी सकते हो ठोड़ासा हम इसको ऑरं अंदर दबा देंगे नीचे नीचे यह देखिए इसको आप यहां पे इसको क्ण kitchen देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 हमारी लाइन यह बन गई फ्रेंड से मैं यहाँ पर 2 लाइन और बनाओंगी टोटल हमारी यह यहाँ पर 11 लाइन हमारी यह बन जाएंगी तो मैं यहाँ पर 2 लाइन 4 रो में और उतारूंगी सीधी तरफ से भी उल्टा और इस साइड से भी जासे हमने नीचे बनाया है लेकिन हमें सारे इफंदे बनाएंगे दोनों साइड से मैं इसके उपर ये बना लेती हूँ फिर हम इसके उपर अपना और आगे के लिए बीच से हम इसको बनाना स्टार्ट करेंगे उससे पहले मैं इसमें ये दो धारी और बना लूँगी उसके बाद हम आ आठ, नो, दस, ग्यारा, ग्यारा रो हमारी ये उपर बन गई है, ये आप देख सकते हो, यहाँ पर हमने बीच में ज्वैंट लगाया था, इसके उपर देखिए, ये लाइन बनी थे जब हमने इसमें ज्वैंट लगाया था, और उसके उपर एक और दो, ये लाइन हमारी ये दो बन गई अब देखिए यहां तक मैं बनाऊंगी जहां तक हमारा बीच का फंदा है अब हम बीच वारा पार्ट बनाएंगे वो कैसे बनाएंगे देखिए स्टार्टिंग के पांच फंदे में उल्टे ही बनाऊंगी दो तीन चार पांच थ्रेड को पिछे करेंगे और अब हम ये पीच का पार्ट सीधा बनाएंगे द्यान से देखिए इस सारे ही फंदे में मिडल तक ऐसे ही सीधे सीधे बना लोगी यहां तक इसी तरीके से अब हम सीधी तरब से सीधा उल्टी तरब से उल्टा ऐसे इसको बनाएंगे यहां तक मैंने इसको सीधा बना लिया है यह हमारा बीच का फंदा है अब मैं इस मारकर को निकाल लूँगे यह देखिए यह हमारा यहाँ से बीच का फंदा था जिसे मैंने मारकर लगा रखा था इसको भी मैं देखिए सीधा बना लूगी और अब यहाँ से देखिए हम इस फंदे को इसे पलट लेंगे और बैक साइड से इसका दो का एक कर देंगे और यहीं से हम वापस से मुढ जाएंगे इस साइड इसको बिना बना ऐसे ही ले लेंगे ये हमारे बीच का फंदा है इसको हम उल्टा बनाएंगे उल्टी तरफ से उल्टा बनाएंगे सीधी तरफ से सीधा इस साइड से भी हम दो का एक करतेंगे तो एक-एक फंदा हम दोनों साइड से गटाएंगे पलट लेंगे सीधी साइड आ जाएंगे यह देखी थ्रेड को पीछे ही रखेंगे अब इसको ऐसे उतार लेंगे और इसको हम सीधा बनाएंगे यह हमारे बीच का फंदा यह दो का एक किया था इसको भी हम बना लेंगे, यह देखिए, फिर से आगे से देखिए, ऐसे फंदे को पलट लेंगे, और दो का एक कर देंगे, यह देखिए, फिर से पलट लेंगे, इसको ऐसे ही उतार लेंगे, और यह देखिए, यह फंदे जो बीच के हैं अलग से दिखाई देंगे इनको हम ऐसे उल्टे बना लेंगे और इस साइड से फिर से हम दो का एक करेंगे इसी तरीके से हम इसको बनाएंगे फिर से देखिए यह थ्रेड पीछे रखेंगे इसको ऐसे उतार लेंगे और यह फंदे हम सीधे बनाएंगे सीधी दरफ से सीधे उल्टी दरफ से उल्टे इसको भी हम बना लेंगे यह देखे, आपको प्रोपर से शेप दिखाई देगी, बिल्कुल V-shape बनेगी, इसकी यहाँ पर आप देखे, आगे जफन दालेंगे, इसको ऐसे कर लेंगे, दो का एक करेंगे, पलट लेंगे, जो दो का एक किया है, उसको हम ऐसे ही उतार लेंगे, ताकि हमपे बीच में ज़्यादा गैप न आए, और ये हम सारे उल्टे-उल्टे बना लेंगे, दोन्यों साइड से केक फंदा हमने कम करना है, उल्टी साइड से, उल्टी तरफ से, ऐसे हमने कम करना है, ये देखिए, दो का एक कर दिया, और यहीं से हम मुड़ जाएंगे, सीधे बनाएंगे ध्यान से देखिए सीधी तरफ से सीधा उल्टी तरफ से उल्टा तोनों साइड से एक एक फंदा कम करना है यह देखिए अब देखिए यह सीधी साइड है तो इस फंदे को हमने ऐसे पलटना है और बैक साइड से देखिए ऐसे डालके दो फंदे का एक करे आए पलट लेंगे एक बारोड देखिए इसको ऐसे उतारना है आपने अधया से कर लेंगे और यह's को हम अध़ा बनाएंगे कर दो होड़ात बनाएंगे सीधी साइड से सीधा बनाएंगे सीधा उटा चलेगा और तक यह देखिए यह उट्टी साइड के हैं तो हम आगे से यह फंते ऐसे गटा देंगे ऐसे पलट लेंगे अच्छे से आपको आ गया होगा देखिए, फर्स्ट वाला हमने ऐसे उताले जो दो का एक किया था बिना बनाए और यह हम ऐसे सिधे बना देंगे एक एक फंदा दोनों साइड से हमारा कम होता जाएगा यह देखिए अब फिर से हम इसको ऐसे पलट के पलट लेंगे और ऐसे दूखा एक कर देगे यह देखिए यह पीच का हिस्सा हमारा ऐसा बनता जाएगा वी शेप में तो फ्रेंड्स हमारे यह सारे ही फंदे इस साइड के भी यहां से लेके और इस साइड के भी उपर मेरे यहां पे 53 या 51 फंदे बचेंगे तब तक हमने इसको इसी तरीके से करते जाना है दोनों साइड से इस साइड से भी एक फंदा गटेगा इस साइड जे भी एक फंदा गटेगा और हमारी प्रोप्र बहुत सुन्दर यहां पे शेप आ जाएगी तो मैं इसको बना लेती हूँ इसी तरीके से फिर मैं आपको उपर का दिखाऊंगे यह देखिए मैं आपको सिधा करके दिखाऊंगे एक फंदा और हम दो का लिप कर लेंगे यह देखिए इस तरह से फ्रेंड्स हमारी इसकी यह बिल्कुल वी शेप बनी है और अब इसमें उपर मेरे 53 फंदे हैं देखिए एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, तस, क्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, ठारा, उननिस, बीस, इकिस, बाईस, तेईस, चोविस, और यह पचिस, पचास, और यह तीन, तरिपन, 53, 53 फंदे मेरे उपर हैं आप देखिए इस रोकों में पूरा उतार लोगे इसके बाद में खंदे इसमें नहीं बटाओगी किनारे वाला खंदा हम सिधा बना लेंगे आप देखिए यह वाला पार्ट हमारा बनके कम्पलीट हो गया है यह देखिएगा आप फ्रेंड्स में उपर जैसे मैंने यह नीचे बनाया है मैं इसी तरीके का उपर बोडर बनाऊंगी अगर आप एक सिधा एक उल्टा का बनाऊ तो वो भी आप बना सकते हो तो देखिए आप हम यहाँ पे सारे फंदेए मैं उल्टे बना लेंगी देखिए जो हमारे सी दे फंदे थे इनको भी हम ऐसे उल्टे ही बना लेंगी देखिए बिल्कुल हमारे इसमें फंदे मिल गई इसलिए मैंने यहाँ पे कि हमारा गैप ना आई इसलिए मैंने यह फंदे यहाँ पे उल्टे रखे थे यह देखिए पूरी रो में यह उल्टे उल्टे बनाऊंगे एंड तक इसी तरीक्के से यह देखिए फ्रेंड्स अगर आपको यहाँ पर गैप लगे तो आप ऐसे एक फंद उठाके यह ऐसे हम इसका गैप खतम करतेंगे इसके साथ दो का एक कर दीजिए कोई भी आप डिजाइन बनाओ अगर आपका गैप आए तो आप ऐसे गैप खतम कर सकते हूँ यह देखिए किनारे के फंदे को हम हमेशा सीधा बनाएंगे देखिए बिल्कुल भी हमारा गैप यहाँ पर नहीं है अब देखिए उल्के साइड से भी हमेशे फस्ट बाले को उतारके उल्टा उल्टा ही बनाएंगे तो तोनों साइड से मैं इसको उल्टा बनाते हुए मैं इसका बोडर बनाऊंगे आपको फ्रेंड जितना भी बड़ा बोडर पसंद है आप उतना ही बड़ा इसमें बोडर बनाएगा यह देखिए जब हम ऐसे बनाते हैं दो रो बनाएंगे जब हमारी यह एक लाइन बनेगी यह देखी एक लाइन हमारी बन गई है आठ लाइन मैं ऐसी और बनाऊंगे इसी तरीके से दोनों साइड से उल्टा-उल्टा तो फ्रेंट्स मैं इसे कम्प्लीट कर लेती हूँ यह इसी तरीके से मैं लाइन बनाऊंगे जैसे नीचे बनाई है पूरा करने के बाद फिर हम इसकी सिलाई करेंगे तो बहुत सुन्दर इसकी लुक आएगे बहुत अच्छी इसकी फिटिंग आएगे तो मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ फिर मैं आपको आगे का बताऊँगी कि देखिए इसका फ्रेंड्स मैंने इतना चोड़ा उपर मैंने यह बॉर्डर बना लिया है यह देखिए एक दो तीन चार पान छे साथ आठ नो नो मैंने इसमें यह धारी बनाई है यह देख सकती हो आप बिल्कुल प्रफेक्ट इसकी शेप आई है तो अब हम क्या करेंगे अब हम यह फंदे सारे बंद करेंगे यह देखिए दो का एक किया वापस डालेंगे फिर से दो का एक करेंगे यह आपने ना टाइट बंद करने है ना ज्यादा लूज बंद करने है इसी तरीके से हम यह सारे फंदे बंद कर लेंगे यह देखिए एक फंदा हमारा यहां प यह देखिए तो मैं सारे फंदे बंद कर लेती हूं यह देखिए सारे फंदे मैंने बंद कर लिए अब देखिए थोड़ा सा मैं लंबा थ्रेड लेऊंगी इसी में हम सुई में धागा डाल लेंगे यह देखिए और इसको मैं इसके अंदर से निकाल के इसको पका कर दूँए यह देखिए अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स अब हम इसकी सिलाई करेंगे तो देखिए ऐसे हम इसकी सिलाई करेंगे यह देखिए जो हमने यह थंदा उतारा है लास्ट वाला इसको ही हम पकड़के इसकी सिलाई करेंगे ऐसे यहां से लेके यहां तक और फिर यहां से लेके यहां तक तो हमें इसमें दागा डाल लेते हुँ सोई में यह देखिए यह बिल्कुल जो हमारा यह ऐसे आपको फंदा दिखाई देगा दोनों साइड से तो पहले सबसे पहले हम इसको उपर से पका कर लेगे अच्छे से यहां से पका करने के बाद ऐसे हैं आपने ये इस साइड की चेन और ये इस साइड की ऐसे आपने इसकी सिलाई करने है और जैसे बाकिया आप जैसे सिलाई करते हो ऐसे भी आप से इसकी सिलाई कर सकते हो मैं इसको देखिए यहां से यहां तक विल्कुल और नीचे से इसको हम इतनी इसकी सिलाई करेंगे यहां तक यह इसा छोड़ देंगे यह मैं आपको बाद में दिखाऊंगी इतना मैं इसकी सिलाई कर लेती हूँ बिल्कुल सिंपल करनी है यह चेन वाला फंदाई की दर से उठाना है और एक दर से जिस तरीके से भी आप इसकी सिलाई कर सकते हो बिल्कुल सफाई के साथ वैसे ही आप करिएगा अपने तरीके से तो मैं भी इसको सील लेती हूँ फिर मैं आपको आगे का दिखाऊ देखिए यहां तक मैंने सील लिया है तो थोड़ा सा मैंने थ्रेड को पका कर लिया है अब देखिए यह इतना पार्ट हमारा इस साइड से भी इतना ही है और इस साइड से भी इतना ही है तो अब हमने इसको ऐसे पकड़ना है यह देखिए ऐसे हम इसकी सिलाई करेंगे यह देखिए ऐसे हम इसकी अब सिलाई करेंगे थोड़ा सा हमारा ये ऐसे आप नाप के देख लीजिए थोड़ा सा में इसको और सील लेगते हुआ अब देखिए ऐसे हम इसकी पहले हम एक साइड से इस साइड से सिलाई करेंगे इसके इसके भी आप पिल्कुल ऐसे किनारे मिला के आप इसकी सिलाई करिएगा और देखिए ये थोड़ा सा आगे का हिस्सा हम इसकी ऐसे गुलाई में कर लेंगे अब हम इसको ऐसे खेंच देंगे तो आगे से हमारी ये पैर में चौंच से नहीं निकलेगी हमारी ये गुलाई आएगी और दोनों हमारी ये सोक एक जैसी ही बनेंगे अब इसी थ्रेड को हम यहाँ पे देखिए नीचे ले आएंगे और अब हम इस साइड से इसकी सिलाई कर देंगे ये बिल्कुल आपके यहाँ से गैप नहीं होना चाहिए नहीं तो हमारा खराब हो जाएगा और देखिए अब हम इस साइड से कर देंगे दोनों पैर की पिल्कुल आपने सेम फंदे डाल के और इसी तरीके से बनानी है और ये देखिए आगए की हम इस तरीके से गुलाई दे देंगे अब हम इसको थोड़ा सा ऐसे खीच देंगे थ्रेड को अब हम पक्का करके यहीं पे काट देखिए ये देखिए अब मैं आपको इसको सीधी करके दिखाऊंगी और पेर में इसको डाल के दिखाऊंगी कि इसकी लुक कैसी आई है ये देखिए परफेक्ट बिल्कुल इसकी शेप आई है ये हमारा नीचे का हिस्सा है और ये देखिए जब आप पैर में पैन होगे तो बिल्कुल ही आपकी ये उपर एंकल लेंथ तक ये इसकी शेप आएगी तो देखिए friends बहुत ही सुन्दर डिजाइन है आपको डिजाइन कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएए पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक कर लीजिए चैनल पे नई हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफकेशन आपको सबसे पहले मिले तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नई डिजाइन के साथ थैंक यू